बड़वानी लॉकडाउन को लेकर जिला प्रशासन काफी सख्त नजर आ रहा है। कल जहां RAJPUR में बारात लेकर आए दूल्हे राजा और उनकी गाड़ियों का चालान बनाया गया था, वहीं आज बड़वानी में शादी की मिली अनुमति की शर्तों का उल्लंघन करने पर दूल्हे एवं बारातियों से वसूले जुर्माने के दस हजार रुपए। एसडीएम बड़वानी घनश्याम धनगर ने शुक्रवार देर शाम को बड़वानी से शादी कर इंदौर लौट रहे दूल्हे एवं बारातियों को मिली तय संख्या की अनुमति से अधिक बारातियों को लाने पर दस हजार रुपए का जुर्माना लगाकर वसूलने की कार्रवाई की गई और दूल्हे राजा और बारातियों को समझाइश भी दी। इसके साथ साथ आज जिले में प्रशासन ने सख्ती दिखाते हुए अब तक कोरोना कर्फ्यू का उल्लंघन करने पर छह सौ अट्ठावन लोगों को जेल भेजा गया। वहीं छिहत्तर दुकानों को सील करने की कार्रवाई जिले भर में की गई। विदित हो, बढ़ते कोरोना संक्रमण के चलते अब जिले में बाईस हजार छह सौ अस्सी लोगों पर चालानी कार्रवाई कर बीस लाख तिहत्तर हजार आठ सौ पंचानवे रुपए वसूले गए। वहीं इसके साथ ही तेरह लोगों पर धारा एक सौ अट्ठासी के तहत कार्रवाई की गई। RAJPUR विधायक एवं पूर्व गृह मंत्री Bala Bachchan ने 10 स्वास्थ्य केंद्रों को दी अपनी निधि से दो सौ इक्यानवे उपकरण क्रय करने के लिए 27 लाख रुपए की राशि। बढ़ते कोरोना संक्रमण के मद्देनजर अपनी विधानसभा क्षेत्र के 10 स्वास्थ्य केंद्र ANJAD, RAJPUR, THIKARI, JULWANIYA, OJHar, NAGLWADI, तलवाड़ा, उचावत, ब्राह्मण गांव, बरूफाटक को उनकी आवश्यकता अनुसार 12 ऑक्सीजन कंसंट्रेटर मशीन, 60 थर्मल स्कैनर, 70 पल्स ऑक्सीमीटर, 35 बीपी इंस्ट्रूमेंट, 10 मल्टीपर्पज मॉनिटर, 2 बाईपेप, 10 जंबो ऑक्सीजन सिलेंडर, 10 ऑक्सीजन सिलेंडर ट्रॉली, 20 ऑक्सीजन फ्लोमीटर, पीडियाट्रिक एवं adult oxygen mask, stretcher trolley हेतु लगभग 27 लाख रुपए की स्वीकृति दी है। इस राशि से संबंधित स्वास्थ्य केंद्रों को उक्त सामग्री क्रय कर स्वास्थ्य विभाग उपलब्ध कराएगा। RAJPUR सीमेंट व्यवसायी से दस हजार रुपए की ऑनलाइन ठगी का मामला आया सामने। संबंधित ने ऑनलाइन पेमेंट डालने के बहाने उड़ाए व्यापारी के खाते से दस हजार रुपए। व्यापारी की सजगता से ज्यादा की ठगी नहीं कर पाया ठग, पुलिस जुटी जांच में। RAJPUR में आज एक अलग तरीके की ठगी देखने को मिली, जहां ठग ने ऑनलाइन व्यापारी के अकाउंट से दस हजार रुपए उड़ा लिए। व्यापारी दिलीप गुप्ता के अनुसार आज उन्हें एक फोन कॉल आया, जिसमें संबंधित ने 50 बोरी सीमेंट लेने की इच्छा जाहिर की, लेकिन व्यापारी द्वारा उसे लॉकडाउन का हवाला देकर आज सीमेंट देने से इनकार कर दिया, जिस पर ठग द्वारा उसे एडवांस पेमेंट देने का लालच दे उससे उसका अकाउंट नंबर मांगा, जिस पर व्यापारी दिलीप ने अपना गूगल अकाउंट उसे दे दिया। फिर उसने कहा पेमेंट ट्रांसफर हो गया है, चेक कर लो। लेकिन जब दिलीप ने अकाउंट चेक किया तो पेमेंट नहीं आया था, जिस पर संबंधित ने उसे प्रोसेस करने को कहा और जब दिलीप ने उसी प्रोसेस को फॉलो किया तो उसके अकाउंट से दस हजार रुपये कट चुके थे।
लेकिन व्यापारी दिलीप ने सजगता दिखाते हुए मामला अपने भाई को बताया और तुरंत बैंक पहुंच एक आवेदन दिया, जिसके बाद अकाउंट से दूसरा आहरण नहीं हो पाया। साथ ही उन्होंने थाना RAJPUR में भी आवेदन दे दिया। फिलहाल RAJPUR पुलिस ने आवेदन लेकर मामले की जांच की बात कही है। बिजासन गांव में नहीं मुक्तिधाम, लोगों को उठाना पड़ती है दिक्कतें। बिजासन में एक बुजुर्ग कैंसर पीड़ित की हुई मौत, मौत के बाद दाह संस्कार के लिए सेंधवा मुक्तिधाम ले जाना पड़ा। बिजासन में मुक्तिधाम नहीं होने से लोगों को दिक्कतें उठाना पड़ती है। मुक्तिधाम को लेकर ग्रामीणों ने कहा, बिजासन में 40 परिवार रहते हैं, उसके बावजूद यहां पर मुक्तिधाम नहीं, जिससे सेंधवा व अन्य जगह दाह संस्कार के लिए ले जाना पड़ता है, जिससे मृतक के परिवार को काफी दिक्कतों का सामना करने के बाद शव को ले जाने के लिए गाड़ी आदि का खर्चा भी उठाना पड़ता है। ग्रामीणों द्वारा बिजासन में मुक्तिधाम बनाए जाने की मांग प्रशासन से की है।